इस वीडियो में हम कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स, एक सेकंड, एंगल्स के बारे में बात करेंगे, यानी ऐसे एंगल्स जिन्हें जमा करके 90 डिग्री बनता है। एक मुसल्लस में आप जानते हैं कि टोटल एंगल 180 डिग्री होते हैं, तो अगर ये 90 है और मैं इस एंगल को थीटा कहूँ तो ये एंगल जिसे मैं अल्फा कह रहा हूँ, अल्फा क्या हो जाएगा? अल्फा हो जाएगा 90 माइनस थीटा, क्योंकि 90 माइनस थीटा जमा थीटा, क्योंकि 90 माइनस थीटा जो कि आपका अल्फा है जमा थीटा जमा 90, ये 180 के बराबर आना चाहिए। और कैसे आएगा कि ये थीटा थीटा कट जाएगा, 90 90 180 हो गया। ये बातें आपको वैसे भी मालूम हैं, ना भी मालूम हो तो काफ़ी लॉजिकल है। तो अब हम सिर्फ इन, इन एंगल्स नहीं, इनके ट्रिग्नोमेट्रिक तनासुब जो हैं उनके चंद सवाल करेंगे। Which of the options is equivalent to cosec 80? Cosec 80 के बराबर इनमें से कौन सा है? चौथा भी बनाऊंगा, लंबी करूंगा मैं। हम ये जानते हैं कि कोसेक थीटा जो है वो 90 माइनस थीटा के सेकंड या सीकेंट कहना चाहें, सीकेंट के बराबर होता है। पूछो क्यों? तो भाई सारी कहानी इस कायमुज़-ज़ाविया मुसल्लस यानी राइट एंगल ट्रायंगल की ही है। और अगर इसे बना के देखें तो आपको लग पता जाएगा कि कोसेक थीटा क्या बनता है भाई। कोसेक होता है 1 ओवर साइन थीटा। थीटा का अगर साइन देखना है तो अब चूंकि साइड्स की बात हो रही है तो इसको मैं कह देता हूं ए बी और इसको सी कहता हूं। साइन थीटा क्या बनता है? ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूज, मुकाबिल साइड का हाइपोटेन्यूज से तनासुब। तो ये हो जाएगा एक बटा बी ओवर सी, जिसको अगर ऊपर लेके जाएंगे तो ये बनेगा सी बटा बी। सही है। अब इसी तरह अब आ जाइए सेक ऑफ 90 माइनस थीटा, यानी इस अल्फा की बात हो रही है। तो सेक अल्फा जो कि होता है सेक 90 माइनस थीटा, ये बराबर होता है 1 over cos of 90 minus theta के। सब जुड़ गया था। अच्छा जी, अब कॉस की बात अगर करते हैं तो कॉस होता है एंगल से मुत्तसिल वाली साइड का हाइपोटेन्यूज से तनासुब। तो अब 90 माइनस थीटा क्या है? ये वाला एंगल है, इसके मुत्तसिल साइड क्या है? बी है, मुत्तसिल बटा हाइपोटेन्यूज बी ओवर सी बनता है। तो ये हो जाएगा 1 ओवर बी ओवर सी, जिसको अगर उलट करेंगे तो क्या बनेगा? ये आ गया आपका जादू हो गया मुकम्मल, बी ओवर सी। सही है, ठंड पै गई, सुकून मिल गया। तो जब मैं कोसेक 80 निकालूंगा तो ये किसके बराबर होगा? सेक ऑफ 90 माइनस 80, यानी सेक ऑफ 10 हो जाएगा। और सेक ऑफ 10 ये रहा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, Which x value will make this equation true? यानी ज़ेल में दी गई x की कदरें जो कि एंगल हैं, इनमें से कौन से एंगल पे यानी x की कौन सी वैल्यू पे, कौन सी कदर पे ये इक्वेशन दुरुस्त होगी। तो भाई अभी पिछले सवाल में ही तो आपने मुलाहिजा किया कि कि कोसेक थीटा होता है सेक 90 माइनस थीटा के बराबर, तो कोसेक पचहत्तर क्या हो जाएगा, पचहत्तर सेक ऑफ 90 माइनस पचहत्तर के होना चाहिए, यानी ये बन जाएगा सेक ऑफ 90 माइनस 75 बनता है 15, और इस तरह ये आपका जवाब हुआ। अगला सवाल क्या कहता है भाई, ये बोल रहा है which of the options is equivalent to cos of one, मतलब कि इन दी गई ऑप्शंस में से कौन सी ऑप्शन कॉस वन के बराबर है। तो वही बात है जो हमने पिछले सवालों में की, और वीडियो का टाइटल भी कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स का ही कहता है। तो जैसे कोसेक और सेक एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हैं, तो चूंकि कोसेक थीटा और सेक थीटा एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हैं, वैसे ही जाहिर है साइन और कॉस भी होंगे, क्योंकि ये मुनकिस तनासुब ही तो हैं। One over sine theta is equal to one over cos of ninety minus theta. पूरी चीज़ को अगर आप इन्वर्स कर लेंगे तो यही तो चीज़ बनेगी कि sine theta is equal to cos of ninety minus theta. और अगर नहीं समझ आता तो वीडियो के शुरू में जिस तरह ट्रायंगल बना के मैंने समझाया तो वही चीज़ आप साइन और कॉस के साथ कर लीजिए। सॉरी, यहाँ भी आएगा। अगर आपको इस बात से इख्तिलाफ है तो जैसे कुछ देर पहले मुसल्लस बनाकर हमने रेशोज का बाहमी ताल्लुक देखा था, वैसे यहाँ भी कर लीजिए। और समझ में ना आए तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए। और यही चीज़ है कि अगर कॉस थीटा होता तो साइन 90 माइनस थीटा के बराबर होता, तो अगर कॉस ऑफ वन है तो ये किसके बराबर होगा, साइन ऑफ 90 माइनस एक, जो कि बनता है साइन ऑफ 89। ये हो गया आपका जवाब। आ, आखिरी सवाल, प्लीज़ प्लीज़ बस आखिरी। आपको क्या लगता है कि x की क्या वैल्यू हो जिसमें कॉट 23 और tan x बराबर हो? क्या लगता है क्या होगा? जाहिर है कॉट और tan भी जो है वो एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हैं, तो ये हो जाएगा cot theta is equal to tan 90 minus theta, और थीटा अगर मुझे 23 रखना है, 23 रखना है, तो tan of 90 minus 23, cot of 23 is equal to tan नब्बे में से 23 निकालें तो क्या बचता है, 67, सड़सठ, सड़सठ ये रहा। और यूं हमारी वीडियो तमाम।